आपने कभी ऐसे इंसान को देखा है जो दुनिया को देख नहीं सकता? It means कि उसके पास आंखें नहीं है या उसकी आंख में ऐसा कुछ हो गया है जिससे वो दुनिया को देख नहीं सकता। कैसा लगता है उससे? एक बार आप अपनी आंख को दो पाँच सेकंड के लिए बंद करके देखिएगा कि ये दुनिया कैसे दिख रही है। और अगर आपकी आंखें बहुत सही है तो आपको अपनी आंख के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा कि इन फ्यूचर भगवान न करे आपके साथ भी कुछ ऐसा सिचुएशन हो। मैं आपको कुछ डेटा बताता हूँ। अमेरिका के अंदर तेरह लाख लोगों का ऑपरेशन होता है हर साल, जिसके ऊपर लगभग साढ़े तीन अरब डॉलर रुपए खर्च हो रहे हैं। और वही डेटा अगर हम इंडिया की बात करें तो सात से आठ मिलियन लोगों का ऑपरेशन cataract का हो रहा है इंडिया के अंदर। सबसे पहले हम समझते हैं कि हमारी आंख काम कैसे करती है। जैसे जो लाइट होती है, जो लाइट की रेज होती है, हमारे लेंस पे पड़ती है। लेंस उस सारे रेज को कलेक्ट करके रेटिना पर भेजती है, फिर वहां से एक इमेज फॉर्मेशन होता है, then हमें चीज़ें दिखती हैं वहां से। लेकिन अगर लेंस में कोई इशू हो जाता है, लेंस हमारा डैमेज हो जाता है फ्री रेडिकल ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की वजह से, तब हमें चीज़ें धीरे धीरे ब्लर दिखाई देने लग जाती हैं। क्यों? क्योंकि वो हमारी रेस को कलेक्ट नहीं कर पाता है, इस वजह से। हम इसको बचा कैसे सकते हैं? अब इसको बचाने के लिए बॉडी खुद कुछ antioxidants बनाती है, जैसे कि एक ग्लूटाथियोन हो गया, उसके अलावा एक परऑक्सीडेज होता है, कैटालेज होता है, डिसम्यूटेज, इन सब तरीके की antioxidants बॉडी खुद बनाने का प्रयास करती है और इस बिगड़े हुए, इस डैमेज लेंस को एक बार सही करने का प्रयास करती है। लेकिन ये जो एंटीऑक्सीडेंट है ये एनफ नहीं है आपकी आंख को सही रखने के लिए, इसीलिए आपको कुछ अलग से एंटीऑक्सीडेंट लेने की जरूरत है, जैसे कि vitamin E, vitamin C and beta carotene. और ये जो मैं एंटीऑक्सीडेंट बता रहा हूं और दूसरी तरफ जो मैं cataract है, क्योंकि cataract एक आंख की प्रॉब्लम है, cataract एक तरफ है और एंटीऑक्सीडेंट का लेवल एक तरफ। अगर इसको आप बढ़ाएंगे एंटीऑक्सीडेंट का लेवल तो cataract का लेवल कम हो जाएगा, और अगर इसका लेवल कम होगा तो इसका लेवल बढ़ जाएगा। तो आपको दोनों को बैलेंस करके चलना है। डेटा बताता है, रिसर्च बताता है कि जिस इंसान के अंदर विटामिन ई और विटामिन सी का लेवल जो है बढ़ा हुआ रहता है, उसके ऊपर cataract का खतरा यानी कि मोतियाबिंद का खतरा पचास परसेंट तक घट जाता है। और जिस इंसान के ऊपर ये इसकी कमी रहती है उसके ऊपर cataract यानी कि मोतियाबिंद का खतरा नॉर्मल के कंपैरिजन पाँच से छः गुना ज़्यादा रहता है। This is the first problem of eye, जिसको हम cataract या फिर मोतियाबिंद कहते हैं। दूसरी प्रॉब्लम होती है Age Related Macular Degeneration, जिसे हम बोलते हैं। ये वाली प्रॉब्लम साठ साल से ऊपर के जो लोग हैं उनमें बहुत ज़्यादा होती है। इसमें होता क्या है, हमारे आंख के अंदर एक मैक्यूला होता है जो कि सेंट्रल पार्ट होता है जहाँ पे फोटो रिसेप्टर्स होते हैं, वो धीरे-धीरे डैमेज होने लग जाता है। और जब ये हमारा डैमेज होता है ना, तो हमें जो पास वाली चीज़ें होती हैं वो जल्दी से नहीं दिखती। It means हम कह सकते हैं कि जिसको Age related macular degeneration है और ऐसा इंसान, ऐसा पेशेंट जब आपकी तरफ देखेगा ना तो उसको आपका चेहरा नहीं दिखेगा, आपके अलावा जो आपके चारों तरफ की चीज़ें हैं वो ज़्यादा देखने लग जाएगी। क्यों? क्योंकि इस प्रॉब्लम में जो सेंट्रल साइट है वो बहुत वीक होने लग जाती है, यानी कि जो इनिशियल फेज होता है किसी भी इमेज को फॉर्म करने का वो हमारा वीक होने लग जाता है। Age related macular degeneration होता है वो दो टाइप का होता है, एक होता है ड्राई, एक होता है वेट। ड्राई वाले में सेंट्रल साइड बहुत स्लोली रिड्यूस होती है एंड जो वेट वाला पार्ट होता है उसमें जो हमारा सेंट्रल विजन है, सेंट्रल साइट है, वो बहुत तेजी से रिड्यूस होने लग जाता है। कहते हैं कि जो हमारा ड्राई वाला पार्ट है उसका ट्रीटमेंट सर्टिफाइड अभी तक इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है कि ये आपका सही हो ही सकता है, लेकिन जो हमारा वेट वाला पार्ट है ये फोटो कोएगुलेशन के थ्रू बहुत हद तक इसको सही करने का प्रयास हम लोग कर सकते हैं। अब हम समझते हैं जो आंख के अंदर फ्री रेडिकल्स का प्रोडक्शन हो जाता है जिसके थ्रू हमें कई सारी प्रॉब्लम्स स्टार्ट हो जाती है, एक बार उसको समझते हैं। जो हमारे रेटिना एंड जो फोटो रिसेप्टर्स होते हैं जब वो लाइट को एब्जॉर्ब करने लग जाते हैं तब जाके हमारे अंदर प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। और स्पेशली उस लाइट को जो बहुत हार्श होती है, यानी कि जो हमारी सन रेज से जो लाइट निकलती है या फिर जो ब्लू लाइट होती है, अगर ये दोनों जब उसको एब्जॉर्ब करने लग जाएंगे तब जाके हमारे अंदर कई सारी समस्याएं धीरे-धीरे खड़ी होने लग जाएंगी। और इस सिचुएशन में हमारे बॉडी के अंदर जो antioxidants हो-, होते हैं जैसे कि कैरोटीनॉइड्स हो गया, सेलेनियम हो गया, जिंक हो गया, विटामिन सी हो गया, विटामिन ई हो गया, इन सब की बहुत ज़्यादा कमी होने लग जाती है। और तो इसीलिए हम एडिशनल न्यूट्रिएंट्स को कुछ लेके हम इस चीज़ को बहुत हद तक कम कर सकते हैं। एडिशनल न्यूट्रिएंट में पहला पॉइंट है जिसको हम कहते हैं कैरोटीनॉइड्स। आपके भी पेरेंट्स आपको बोलते होंगे गाजर खाया करो, लेकिन क्यों खाया करो? क्योंकि गाजर के अंदर कैरोटीनॉइड्स, ल्यूटीन, जीज़ैंथीन वाली कई सारी एंटीऑक्सीडेंट पाई जाती है। स्पेशली जो हमारा कैरोटीनॉइड्स है वो बहुत ज़्यादा पाया जाता है और जो ल्यूटीन एंड जीज़ैंथेनॉइड है वो हमारा आंख के अंदर बहुत अच्छी मात्रा में मैक्यूलर के आसपास पाया जाता है। और जब हम अगर इसका यूज बढ़ा देंगे अपने बॉडी के अंदर, इंटेक बढ़ा देंगे, तो हमारी बॉडी बहुत अच्छे तरीके से सेफगार्ड कर पाएगी Age Related Macular Degeneration में। Second point, vitamin C. जब हम विटामिन सी बढ़ाते हैं तो Age Related Macular Degeneration वाली प्रॉब्लम घटती है। और विटामिन सी हमारे आंख के चारों तरफ एक liquid that is called aqueous humour में फैला हुआ रहता है, तो हम विटामिन सी से भी बढ़ा के अपने इस प्रॉब्लम से बच सकते हैं। तीसरा पॉइंट है जिसको हम विटामिन ई बोलते हैं। विटामिन ई को भी हम बढ़ा के अपने इस खतरे को बहुत हद तक कम कर सकते हैं, क्योंकि विटामिन ई हमारे आंख के लिए बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट होता है।
चौथा कोएंजाइम क्यूटेन, जिसको हम बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट माना जाता है। क्यों? क्योंकि हमारा रेटिना का एक पार्ट पल्प का बना होता है और ये कोएंजाइम क्यूटेन पल्प में डिसॉल्वेबल होता है, इस वजह से ये भी हमारे आंख को उस प्रॉब्लम से सेव कर सकता है। पांचवा पॉइंट है जिसको हम ग्लूटाथियोन बोलते हैं। ग्लूटाथियोन एक बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है, लेकिन कब तक? जब ये बॉडी खुद नेचुरली बनाएगी। बाहर से आप लेंगे तो बहुत हद तक ये हेल्पफुल नहीं होता है। बाहर से अगर आपको लेना है तो vitamin C, alpha lipoic acid ले सकते हैं, जिसके थ्रू बॉडी इसको खुद एक बार बनाने का प्रयास करे। तो इन सब एंटीऑक्सीडेंट का यूज करके आप अपने आंख को एक बहुत अच्छे तरीके से सेफगार्ड कर सकते हैं। उसके बाद एक चीज समझिएगा कि जो हम cataract और ए Age Related Macular Degeneration की बात कर रहे थे, उसको हम एक बार समराइज करते हैं। पहला पॉइंट हमने देखा कि जो यूवी रेज और ब्लू रेज बहुत ही हार्श हैं, उसको जो एब्जॉर्ब कर रहे हैं फोटो रिसेप्टर, हम एंटीऑक्सीडेंट के यूज से उसको उससे बच सकते हैं। आपने देखा होगा डॉक्टर मना करते हैं कि कंप्यूटर के सामने बहुत देर तक बैठ के काम नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि उससे जो लाइट निकलती है वो हमारी आंख एब्जॉर्ब करने लग जाती है, जिसके थ्रू कई सारी समस्याएं स्टार्ट हो जाती हैं। तो जब भी अगर आपको ऐसा काम करना हो तो आंख के ऊपर एक धूप वाला चश्मा या फिर धूप में निकल रहे हैं तो धूप वाला चश्मा लगा के निकल रही है, निकलिए। एक डेटा बताया गया, एक सौ बानवे लोगों को एंटीऑक्सीडेंट दिया गया, एडिशनल एंटीऑक्सीडेंट जिसकी मैंने अभी बात की, और उनको रिसर्च के बाद छह महीने बाद पता चला कि उनके ऊपर ये वाली जो प्रॉब्लम है अट्ठासी परसेंट तक घट गई है। लेकिन उसी में से छप्पन लोगों को दिया गया था बिना कुछ एंटीऑक्सीडेंट के, नॉर्मल जो उनकी आंख बना रही है, जो उनकी बॉडी बना रही है, छः महीने बाद देखा गया कि उनके ऊपर से ये वाला खतरा सिर्फ पचास परसेंट तक घट पाया है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा रोल है हमारे बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट का। उम्मीद करता हूं आपको ये आंख वाली वीडियो बहुत पसंद आई होगी। कैसी लगी वीडियो एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you.